ना समोसा, ना कचौरी और ना ही पूरी। आज हम गेहूँ के आटे और ब्रेड से बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही क्रिस्पी चटपटे नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, जिसे आप खाने के बाद आपका पेट तो भरेगा लेकिन मन बिल्कुल नहीं भरेगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने चार से पाँच मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं, इसे मैंने बॉईल करके छिलका निकाल दिया है। अब इसे हमें मैश कर लेना है, तो आप ग्रेटर ले लीजिए या फिर इसे हाथ से मैश कर सकते हैं। तो अच्छे से इसे हमें देखिए ग्रेटर से ग्रेट कर लेना है, तो इसका फाइन पाउडर होगा तो काफ़ी टेस्टी बनेगा। तो देखिए इस तरह हो जाए फ्रेंड। अब इसे हमें देखिए थोड़ा वेजिटेबल्स ले लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने गाजर ले लिया है, एक मीडियम साइज़ का लिया था, एक मीडियम साइज़ का ऑनियन, हरा धनिया और हरी मिर्च तीखे के अनुसार आप ले सकते हैं। इन सभी चीज़ों को हमें डाल देना है। तो फ्रेंड इसमें आप और भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं, आप अपने मन का जो भी आपको पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी टेस्टी बनेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने ले लिया है सबको, इसमें डाल दिए हैं स्वाद अनुसार नमक, साथ ही डाल दिए हैं चिली फ्लेक्स आधा चम्मच, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, साथ ही डाल देते हैं आधा चम्मच जीरा। तो अभी सबको डालने के बाद फिर अच्छे से हमें मैश करके इसे अच्छे से देखिए बना लेना है इसका मिश्रण। तो बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड, आप वीडियो को स्किप ना करते हुए वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि ये वीडियो कितनी टेस्टी बनने वाली है। तो देखिए अब यहाँ पे मैंने ब्रेड ले लिया है, ब्रेड को हम किसी ग्लास से काट लेंगे। तो देखिए इस तरह का शेप बनकर निकल आता है। इसी तरह हमें सबको काट लेना है फ्रेंड्स। इससे गोल गोल हमारे जो नाश्ते बनेंगे तो काफ़ी टेस्टी दिखने में लगेंगे। इसी तरह मैंने ढेर सारे देखिए स्लाइस में काट लिया है। तो फ्रेंड चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक बाउल ले लिया है, उसमें हम ले लेते हैं आधा कप गेहूँ का आटा। तो फ्रेंड आधा कप मैंने लिया है। तो फ्रेंड्स ये मैं ये बता दे रही हूँ आपको कि मैंने ज़्यादा बनाया था, इसीलिए मैंने गेहूं का आटा थोड़ा ज़्यादा ऐड किया है। तो इसलिए मैंने देखिए यहाँ पे पौना कप ले लिया था। तो फ्रेंड आपके आधे कप में ही सात से आठ ब्रेड के नाश्ते बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। मैंने थोड़ा ज़्यादा बनाया था इसलिए ज़्यादा लिया है। यहाँ पर देखिए मैंने ले लिया है एक चम्मच सफ़ेद तिल और आधा चम्मच चिली फ्लेक्स ले लेंगे, स्वाद अनुसार नमक ले लेते हैं और ढेर सारा हरा धनिया। तो फ्रेंड अगर आपको पास चिली फ्लेक्स ना डालना हो तो आप स्किप कर दीजिए और सफ़ेद तिल को भी स्किप कर सकते हैं। धनिया और चिली फ्लेक्स से आप आसानी से बना सकते हैं। अब इसका हमें पेस्ट तैयार करना है। तो पेस्ट फ्रेंड देखिए अच्छे से पानी डालते हुए जब तक इसका गाढ़ा पेस्ट रहे तो इस तरह का देखिए डॉट्स होना चाहिए। अच्छे से देखिए हमारा मिश्रण तैयार हो गया है।
अब इसे हम साइड में रख लेते हैं फ्रेंड। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने जो राउंड ब्रेड को काट लिया था उसके ऊपर हम लगा देते हैं केचप। आप चाहे तो इसमें ग्रीन चटनी भी लगा सकते हैं, उससे भी काफ़ी टेस्टी लगती है, लेकिन फ्रेंड केचप लगाने से भी बहुत ही मज़ेदार लगता है नाश्ता। तो मैंने यहाँ पे केचप लगा दिया है सबको। तो देखिए इस तरह केचप लगा लीजिए। अब उसके ऊपर हम पेस्ट लगा लेंगे। तो आप स्टफिंग कितना भी आप भर सकते हैं फ्रेंड अपने अकॉर्डिंग। तो देखिए यहाँ पर मैंने स्टफिंग ले लिया है, लगभग एक चम्मच तक भरकर मैं साइड साइड सबको अच्छे से लगा दिया है। तो फ्रेंड याद दिला दूँ आपको, अगर वीडियो ज़रा सा भी अच्छी लग रही हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं कितने टेस्टी हमारे ये बनकर रेडी हो गए हैं। इसी तरह हम दोबारा भी बना के दिखा रही हूँ फ्रेंड। तो इसी तरह सबको हमें बना लेना है। तो बहुत ही झटपट मज़ेदार नाश्ता आपका तैयार हो जाता है फ्रेंड, कम समय में बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी नाश्ता फ्रेंड। कुछ अलग नाश्ता बनाना हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, यकीन मानिए काफ़ी टेस्टी बनी थी। अब इसमें देखिए डिप कर लीजिए, एक फॉक के सहायता से आप इसे अलट पलट कर देखिए आसानी से लगा सकते हैं। हाथ लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अब आसानी से आप बना सकते हैं। तो फ्रेंड उसमें ब्रेड बहुत जल्दी नरम हो जाएगा, जब भी आपको बनाना हो तभी इसमें आप डालिएगा। तो देखिए तेल हमने रख दिया था गर्म होने के लिए ताकि हम ब्रेड उसमें अच्छे से डुबोएं, तो इसमें साथ में डाल दिए। तो देखिए इसमें जितना आ सके उतना आप डाल दीजिए। डालने के बाद फ्रेंड इसके ऊपर थोड़ा सा हम ऑयल इस तरह लगा देते हैं ताकि ये अच्छे से ऊपर से भी हो जाए। तो देखिए थोड़ा थोड़ा इसे धीरे धीरे मीडियम फ्लेम पे हमने बनाया है जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो अलटते पलटते फ्रेंड तीन से चार मिनट में अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाते हैं और काफ़ी क्रिस्पी नाश्ता हमारा बनकर रेडी हो जाता है फ्रेंड। बहुत ही नई रेसिपी है फ्रेंड, जब भी आप ट्राई करेंगे यकीन मानिए काफ़ी टेस्टी बनेगी, हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ। आप समोसा कचौरी खाना भूल जाएंगे जब एक बार ये रेसिपी ट्राई करेंगे तो। बहुत ही मज़ेदार लगता है, यकीन मानिए काफ़ी टेस्टी थी, इसलिए मैं बोल रही हूँ फ्रेंड आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए इस तरह बनाकर हमें रेडी कर लेना है। बहुत ही टेस्टी हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ फ्रेंड। इसी तरह देखिए हमें सबको निकाल लेना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड कितने टेस्टी दिख रहे हैं, दिखने में ही खाने में भी उतने ही मज़ेदार है। तो बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं बार-बार बोल रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बनी थी। इसी तरह हमें सबको बना लेना है फ्रेंड। तो देख सकते हैं कितने टेस्टी हमारे नाश्ते बनकर रेडी हो गए हैं। हमने ढेर सारा नाश्ता बनाकर रेडी किया है फ्रेंड। तो देख सकते हैं इसे मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, तो देख सकते हैं इसका स्टफिंग अंदर से कितना टेस्टी दिख रहा है और खाने में ही उतना ही मज़ेदार है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो कैसा लगा फ्रेंड कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friend, take care, thanks for watching.